नमस्कार, मैं हूं Anurag chaddha. दोस्तों, आज भारतीय राजनीति में इस समय जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है वो है devendra fadnavis. लेकिन यहां पर मैं दो बात आपसे कहना चाहूंगा कि मोदी और amit shah ने जो काम मध्य प्रदेश में Shivraj सिंह के साथ किया और राजस्थान में vasundhara raje के साथ किया, यानी कि उनका इलाज कर दिया उनके ही प्रदेश से, आखिर वो काम devendra fadnavis के साथ क्यों नहीं कर पाए, ये समझेंगे आज की रिपोर्ट में। साधारण बैकग्राउंड से उठकर महाराष्ट्र की राजनीति में अपना लोहा मनवाने वाले दिग्गज नेता devendra fadnavis एक बार फिर से महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बन गए हैं। प्रचंड जीत के बाद भी संशय के बादल कई दिनों तक मंडराते रहे कि ऊंट किस करवट बैठेगा। इस पर चर्चाओं का बाजार गर्म रहा, लेकिन बाजी मारकर फडणवीस ने बता दिया कि महाराष्ट्र की राजनीति के असली चाणक्य वही हैं। मध्य प्रदेश में बीजेपी ने जिस तरह से Shivraj Singh Chauhan को किनारे लगा दिया और जिस तरह राजस्थान में vasundhara raje का पत्ता साफ हुआ, उसे देखते हुए लग रहा था कि devendra fadnavis के नाम पर मोहर लगने में थोड़ा सा संदेह तो है और उनका इलाज भी हो सकता है। लेकिन इसके साथ ही devendra fadnavis का ब्राह्मण होना वर्तमान राजनीति में सीएम पद के लिए सबसे नेगेटिव होता जा रहा था, क्योंकि देश में ओबीसी पॉलिटिक्स चल रही थी। फिर आखिर कौन से वो कारण रहे जिसके चलते इस मराठा पेशवा का वो हश्र नहीं हुआ जिसका लोगों को संदेह था। इनसाइड विद anurag में आज महाराष्ट्र के नए चाणक्य devendra fadnavis की बात करें। मध्य प्रदेश और राजस्थान से कठिन था महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की राजनीति के नए चाणक्य के रूप में उभर रहे हैं devendra fadnavis. 2014 के विधानसभा चुनावों में बीजेपी को महाराष्ट्र में नंबर 1 पार्टी बनाना बहुत मुश्किल था, क्योंकि बीजेपी की ही विचारधारा रखने वाली शिवसेना पहले से ही राज्य में मजबूत थी। लेकिन फडणवीस ने बीजेपी को नंबर 1 पार्टी बनाकर खुद को साबित कर दिया था। मध्य प्रदेश और राजस्थान में Shivraj Singh Chauhan और राजस्थान में vasundhara raje के पहले भी इन राज्यों में बीजेपी बहुत मजबूत थी और कई बार सरकार बना चुकी थी। लेकिन महाराष्ट्र इन राज्यों से बिल्कुल अलग था। महाराष्ट्र में राजनीति के कई कोण थे, उनके बीच में पार्टी नंबर 1 बनाने की महत्वपूर्ण भूमिका की जिम्मेदारी devendra fadnavis ने जिस तरह से निभाई, उन्हें प्रदेश का चाणक्य कहने के लिए काफी है। शिवसेना को तोड़ने में चाणक्य की भूमिका निभाई। बाला साहब ठाकरे की शिवसेना में सेंध लगाने में जिसने पहल की थी वो devendra fadnavis ही थे। उद्धव ठाकरे से लेकर मनोज जरांगे तक ने फडणवीस को राजनीतिक कैरियर खत्म करने की धमकी दी थी। इन सब के बावजूद फडणवीस डिगे नहीं। उन्होंने न केवल भारतीय जनता पार्टी को कठिन समय में बचाए रखा, बल्कि दोबारा कुर्सी तक पहुंचने की रणनीति भी तैयार की। अजीत पवार गुट का एनडीए में शामिल होना। जुलाई 2023 में अजीत पवार गुट के 42 विधायकों को एनडीए में शामिल कराने और उन्हें कैबिनेट में जगह दिलाने का पावर शेयरिंग फॉर्मूला फडणवीस ने ही तैयार किया था। इसमें बीजेपी ने अपने 6 मंत्रालय और शिंदे गुट ने 5 मंत्रालय छोड़े। क्षेत्रीय और जातीय समीकरणों का समाधान।
बीजेपी महाराष्ट्र की राजनीति में ओबीसी वोटों के बल पर सरकार बनाने का सपना देख रही थी। इसके बावजूद राज्य में सबसे अधिक रैलियां करने के लिए फडणवीस को जिम्मेदारी सौंपी गई। पार्टी जानती थी कि किसी ओबीसी को आगे बढ़ाने से मराठे नाराज हो सकते थे और किसी मराठे को नेतृत्व देने में ओबीसी वोट छिटक सकते थे। मराठा बनाम ओबीसी आरक्षण विवाद और सीट बंटवारे की चुनौती को फडणवीस ने महायुति नेताओं के साथ मिलकर हल किया। इससे एनडीए के भीतर समन्वय बना और चुनाव में महायुति को एक तरफा जीत मिली। एक समर्पित कार्यकर्ता की तरह जो कहा गया वो किया। पार्टी के प्रति समर्पण का जो उदाहरण devendra fadnavis ने पेश किया वो बिरले ही देखने को मिलता है। शायद यही वजह है कि अगर वह सीएम नहीं बनते तो संभावना थी कि उन्हें राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाता, जो किसी भी पार्टी कार्यकर्ता के लिए सपने जैसा होता है। फडणवीस देश के कुछ चुनिंदा नेताओं में शामिल हो गए जिन्होंने लोकसभा चुनाव में अपेक्षित सफलता न मिलने पर इस्तीफे तक की पेशकश कर दी। इससे भी बढ़कर पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के कहने पर अपने से एक बहुत जूनियर शख्स के नीचे डिप्टी सीएम बनना स्वीकार कर लिया। यही नहीं, सीनियर होने के बावजूद पार्टी और शासन में तगड़ी पकड़ रखते हुए भी कभी मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को शिकायत का एक भी मौका नहीं दिया। संघ और बीजेपी दोनों के विश्वसनीय। लोकसभा चुनाव में हार मिलने के बाद फडणवीस ने नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए अपने पद से इस्तीफा देने की पेशकश की थी। इस पर जिस तरह उनके समर्थन में आरएसएस ने आगे आकर उनसे अपने पद पर बने रहने की गुजारिश की थी, वह अपने आप में बिल्कुल अलग था। संघ इस तरह से किसी शख्स के लिए कभी आगे नहीं आता। फडणवीस के घर पर आरएसएस और बीजेपी अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले की उपस्थिति में बैठक हुई थी। इसके बाद बावनकुले ने संवाददाताओं से कहा कि पार्टी ने फडणवीस से अपने पद पर बने रहने का अनुरोध किया है। devendra fadnavis वो नेता हैं जिन्होंने हर बार संघ पर भरोसा जताया। इसके साथ ही devendra fadnavis वो नेता हैं जिन पर पीएम मोदी और गृह मंत्री amit shah भी अटूट भरोसा रखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक चुनावी रैली में फडणवीस को नागपुर का देश को उपहार बताया था। ये दिखाता है कि फडणवीस पर मोदी का कितना विश्वास है। टॉप क्लास के एडमिनिस्ट्रेटर और संगठनकर्ता महाराष्ट्र देश का आर्थिक इंजन है। देश की 13% जीडीपी अकेले इस राज्य से ही आती है। देश में सबसे अधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश आज भी इसी राज्य में आता है। devendra fadnavis एक प्रशासक के रूप में अपनी पहचान बना चुके हैं। महाराष्ट्र में अभी पीएम की सबसे महत्वाकांक्षी Ahmedabad Mumbai bullet train project पूरा भी करना है। इसके साथ पीएम का $5 ट्रिलियन की इकोनॉमी बनाने का रास्ता भी महाराष्ट्र से ही होकर गुजरता है। इसलिए devendra fadnavis जैसे चाणक्य की जरूरत बीजेपी को महाराष्ट्र में हर मायने में थी। महाराष्ट्र में चाणक्य बनकर अपनी उपयोगिता साबित करने वाले devendra fadnavis से बीजेपी को बड़ी उम्मीद है। आशा है कि जैसे जैसे समय बीतेगा वैसे ही चाणक्य अपनी रणनीति से भाजपा को और बुलंदियों तक ले जाएंगे।
दोस्तों, ये मेरा विश्लेषण आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर आपसे मुलाकात होगी किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। नमस्कार।